हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारी YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लेकर आए हैं जैव विविधता एवं संरक्षण से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न। दोस्तों यदि आप ACF ranger की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न। रियो डी जेनेरो पर पृथ्वी शिखर का संबंध था। ऑप्शन दिया है मृदा की उर्वरकता से, प्राकृतिक स्रोतों के सर्वेक्षण से, पर्यावरण के संरक्षण से और वनीकरण के परिरक्षण से। तो दोस्तों रियो डी जेनेरो पर पृथ्वी शिखर का संबंध पर्यावरण के संरक्षण से था, तो ऑप्शन सी सही। दूसरा प्रश्न है, रेड डाटा किताब किसके आंकड़े उपलब्ध कराती है? ऑप्शन दिया है लाल पुष्पी पौधों के, लाल रंग की मछलियों के, विलुप्त प्राय पौधों एवं जंतु के, लाल आंख के पक्षियों के। तो दोस्तों रेड डाटा किताब जो है विलुप्त प्राय पौधों एवं जंतु के डाटा उपलब्ध कराती है, तो ऑप्शन सी सही होगा। तीसरा प्रश्न दोस्तों, विश्व वन्य जीवन सप्ताह वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ वीक होता है। ऑप्शन दिया है सितंबर का प्रथम सप्ताह, अक्टूबर का प्रथम सप्ताह, अक्टूबर का तीसरा सप्ताह और अक्टूबर का अंतिम सप्ताह। तो दोस्तों वन्य जीवन सप्ताह अक्टूबर माह के प्रथम सप्ताह में सोमवार को मनाया जाता है, तो ऑप्शन बी सही होगा। चौथा प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से किस एक राष्ट्रीय उपवन में बाघ एक निवासी नहीं है? ऑप्शन दिया है रणथंबोर, सुंदरवन, गिर और जिम कार्बेट। तो दोस्तों इसमें जो ऑप्शन दिया है उसमें सी गिर सही होगा। पांचवा प्रश्न दोस्तों, निम्न में से किसे राष्ट्रीय उद्यानों में संरक्षित किया जाता है? ऑप्शन दिया है फ्लोरा, फोना, दोनों ए और बी, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें फ्लोरा और फोना दोनों को रखा जाता है, तो ऑप्शन सी सही होगा। रेड डाटा बुक निम्न में से किसके द्वारा बनाई गई है अथवा विलुप्त प्राय जातियों की सूची किसके द्वारा दी जाती है? ऑप्शन दिया है I U C N N R, the Bombay natural society, W P S I और आई यू सी एन। तो दोस्तों I U C N international union for conservation of nature and natural resources red data book का प्रकाशन करता है, जिसमें संकट पत्र जंतुओं व पौधों की जातियों के विषय में जानकारी प्रकाशित की जाती है। तो ऑप्शन डी सही होगा। सातवां प्रश्न दोस्तों, भारत में अत्यधिक जैव विविधता का धनी क्षेत्र है। ऑप्शन दिया है गंगा के क्षेत्र, ट्रांस हिमालय, पश्चिमी घाट, मध्य भारत। इसका उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट में फोर परसेंट जैव विविधता पाई जाती है। आठवां प्रश्न है, संकटग्रस्त प्रजातियों स्पीसीज के पर स्थानीय एक्ससेटू संरक्षण विधियों में से एक विधि है। ऑप्शन दिया है वन्य जीव अभ्यारण्य, जैवमंडल आरक्षक रिजर्व, निम्न तापी परिरक्षण, क्रायो प्रिजर्वेशन और राष्ट्रीय उद्यान दिया हुआ है। तो दोस्तों इसका जो उत्तर होगा ऑप्शन सी होगा, निम्न तापी परिरक्षण। इसमें माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस में द्रव नाइट्रोजन का उपयोग करके ऊतक संवर्धन, भ्रूण, जंतु कोशिका, ऊतकों आदि को सुरक्षित किया जाता है। यह एक निम्न तापी परिरक्षण कहलाता है। यह एक प्रकार का परस्थानीय संरक्षण है, अर्थात प्राकृतिक वास स्थानों में वन्य प्राणियों का संरक्षण जो कि अत्यधिक संकटग्रस्त है जातियों के लिए किया जाता है। एक सीटू संरक्षण के लिए दो विधियां हैं, जिसमें ऑफ साइट कनेक्शन और जीन बैंक। नौवां प्रश्न, वन्य जीवन है मनुष्य, पालतू जानवर तथा फसलों के अतिरिक्त संपूर्ण बायोडाटा। संरक्षित वनों के सभी केसुरुकी, संरक्षित वनों के सभी जंतु, संरक्षित वनों के सभी जंतु तथा पादप। तो दोस्तों इसका जो उत्तर है ऑप्शन ए होगा। वन्य जीवन में वे सभी जीव सम्मिलित है जो अपने प्राकृतिक आवासों में न तो उत्पन्न किए जाते हैं और न ही पालतू बनाए जाते हैं। दसवां प्रश्न दोस्तों, वानस्पतिक उद्यानों का प्रमुख कार्य है। ऑप्शन दिया है ये पुनर्निर्माण हेतु सुंदर क्षेत्र उपलब्ध कराते हैं, यहाँ उष्णकटिबंधीय ट्रॉपिकल पौधे पाए जा सकते हैं, ये जर्मप्लाज्म का बाह्य स्थानीय संरक्षण करते हैं, ये वन्य जीव के लिए प्राकृतिक आवास उपलब्ध कराते हैं। तो दोस्तों सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, ये जर्मप्लाज्म का बाह्य स्थानीय एक्स सेटू संरक्षण करते हैं। प्राकृतिक आवास में वन्य जीवन का संरक्षण बाह्य स्थानीय संरक्षण कहलाता है, किंतु जंतुशाला और वनस्पति उद्यानों में स्थित प्राकृतिक वन स्थलों में वन्य जीवन का संरक्षण एक्स टू से टू कहलाता है।
ग्यारहवां प्रश्न दोस्तों, भारत में पारिस्थितिक तप्त स्थान हॉट स्पॉट उपस्थित होते हैं, एक, दो, तीन और चार। तो दोस्तों भारत में पारिस्थितिक तप्त स्थान दो है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद बारहवां प्रश्न है, आवास नष्ट होना और टूटना, अधिक शोषण, बाहरी जाति का आक्रमण और सह अस्तित्व किसके लिए उत्पन्न होते हैं? जनसंख्या विस्फोट, स्थानांतरण, जैव विविधता, जनसंख्या और इकोलॉजिकल अनुक्रम। तो दोस्तों जैव विविधता इसका कारण है, ठीक है। आवास नष्ट होना या टूटना, अधिक शोषण, बाहरी जाति का आक्रमण और सह अस्तित्व जैव विविधता के लिए उत्पन्न होते हैं। तेरहवां प्रश्न दोस्तों, भारत में दो हॉट स्पॉट उत्तर पूर्वी हिमालय तथा पश्चिम घाट पाए जाते हैं, इनमें अधिकता होती है। उभयचर, सरीसृप, उभयचर, सरीसृप, कुछ स्तनधारियों, तितली तथा पुष्पी पादप और ऑप्शन डी दिया है तितली। तो दोस्तों इसमें उभयचर, सरीसृप, कुछ स्तनधारियों, तितली तथा पुष्पी पादप सही उत्तर है, तो ऑप्शन सी सही होगा। चौदहवां प्रश्न, अपने देश में ऐसे कौन से क्षेत्र हैं जिनमें जैव विविधता सर्वाधिक होती है? ऑप्शन दिया है पश्चिमी घाट तथा पूर्वी हिमालय, पश्चिमी घाट तथा डेक्कन प्लेट्यू। ऑप्शन सी दिया है पश्चिमी घाट तथा जेनेटिक प्लेन, ट्रांस हिमालय तथा डेक्कन पेनिनसुला। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए होगा, पश्चिमी घाट तथा पूर्वी हिमालय। पंद्रहवां प्रश्न दोस्तों, भारत में बनने वाला प्रथम राष्ट्रीय पार्क है कान्हा, जिम कार्बेट, काजीरंगा और गिर दिया है। तो दोस्तों भारत में बनने वाला पहला राष्ट्रीय पार्क है जिम कार्बेट। निम्न में से किस एक को स्वस्थानीय इन सीटू संरक्षण में सम्मिलित नहीं किया गया है? बायोस्फीयर, नेशनल पार्क, अभ्यारण्य और बॉटनिकल गार्डन। तो दोस्तों इसमें जो है बॉटनिकल गार्डन को इन सीटू में सम्मिलित नहीं किया गया है। सत्रहवां प्रश्न दोस्तों, कुल भौगोलिक क्षेत्र के ऊपर आवास की विविधता को कहते हैं। अल्फा विविधता, बीटा विविधता, गामा विविधता, डेल्टा विविधता और ओमेगा विविधता। तो दोस्तों इसमें जो है कुल भौगोलिक क्षेत्र के ऊपर आवास की विविधता को गामा विविधता कहते हैं। अठारहवां प्रश्न, निम्न में से किसके कारण ट्रॉपिकल देशों में स्पीसीज विविधता में कमी आ रही है? नगरीकरण, प्रदूषण, अवनीकरण और मृदा अपरदन। तो दोस्तों अवनीकरण इसका मुख्य कारण है ट्रॉपिकल देशों में स्पीसीज विविधता में कमी लाने के लिए, तो ऑप्शन सी सही होगा। उन्नीसवां प्रश्न दोस्तों, वे कौन सी जातियां हैं जिनका यदि शीघ्रता से संरक्षण नहीं किया जाए तो वे विलुप्तीकरण के बहुत नज़दीक होगी। ऑप्शन दिया है संकटपन्न स्पीसीज, दुर्लभ स्पीसीज, विलुप्त प्राय और अनुचित स्पीसीज। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि इसमें हम विलुप्त प्राय जी को मानते हैं कि यदि हम इसका संरक्षण ना करें तो ये विलुप्तीकरण के कगार पर पहुंच जाएगा। इसमें मुख्यतः शेर है, पुच्छ बंदर है, मगरमच्छ है, कस्तूरी मृग है और एक सिंघा गेड़ा आदि ऐसे वन्यजीव है जो संकटपन्न जातियां के अंतर्गत अभी वर्तमान में है। बीसवां प्रश्न दोस्तों, रेड डाटा बुक की सूची में स्पीसीज होती है अनुचित, संकटपन्न, विलुप्त प्राय और उपरोक्त सभी। तो दोस्तों रेड डाटा बुक में अनुचित, संकटपन्न, विलुप्त प्राय ये तीनों होती है, तो ऑप्शन डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं इक्कीसवां प्रश्न, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन दिया है पाँच जून को, छः जुलाई को, दस अगस्त को और दो अक्टूबर को। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि विश्व पर्यावरण दिवस ऑप्शन ए पाँच जून को मनाया जाता है, आप सभी ने अभी हाल ही में मनाया। बाईसवां प्रश्न दोस्तों, राष्ट्रीय उद्यान के लिए क्या सत्य है? दिया हुआ है पर्यटकों की तटस्थ क्षेत्र जिसमें बफर जोन में स्वीकृति, मानव क्रियाकलाप की अस्वीकृति, शिकार की केंद्रीय क्षेत्र में स्वीकृति, चरने वाले मवेशियों की तटस्थ क्षेत्र में स्वीकृति। तो ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, उसमें सही ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, मानव क्रियाकलाप की अस्वीकृति। तेईसवां प्रश्न, बायोस्फीयर रिजर्व के किस भाग में सीमित मानवीय क्रियाकलापों की अनुमति होती है? Core zone, buffer zone, manipulation zone और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें बफर जोन में मानवीय क्रियाकलापों की अनुमति होती है। चौबीसवां प्रश्न, वन्य जीवन के विलोपन के संबंध में मनुष्य की सबसे प्रमुख क्रिया क्या है? ऑप्शन दिया है प्राकृतिक आवास में परिवर्तन या विनाश, व्यापारिक महत्व के वन्य जीव उत्पाद का शिकार, जल तथा वायु का प्रदूषण, बाहरी प्रजातियों का समावेश। तो दोस्तों इसका मुख्य कारण है प्राकृतिक आवासों में परिवर्तन या विनाश। पच्चीसवां प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी संरक्षण की स्वस्थानीय विधि है? राष्ट्रीय उद्यान, वानस्पतिक उद्यान, ऊतक संवर्धन, जेनेटिक इंजीनियरिंग और क्रायो परीक्षण।
तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए राष्ट्रीय उद्यान। छब्बीसवां प्रश्न, वह देश जिसने वातावरण के संरक्षण के लिए पहली विश्व पृथ्वी समिति गठित की। ऑप्शन है ब्राजील, स्पेन, भारत और पेरू। तो दोस्तों सही उत्तर है ब्राजील। ब्राजील ने जो है रियो डी जेनेरो नामक शहर पर यह सबमिट किया। उसके बाद सत्ताईसवां प्रश्न दोस्तों, संकटमयी स्पीसीज होती है केवल विलुप्त प्राय स्पीसीज, केवल अनुचित स्पीसीज, विलुप्त प्राय तथा दुर्लभ स्पीसीज, विलुप्त प्राय अनुचित तथा दुर्लभ स्पीसीज। तो दोस्तों इसका जो है तीनों ऑप्शन डी सही होगा। तो दोस्तों धन्यवाद। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद दोस्तों।